हेलो दोस्तों, व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज जो है वो मैं आपको यहाँ पर Paytm के थ्रू जो है वो आपके बैंक अकाउंट को लिंक कैसे करना है इसके बारे में सिखाऊंगा। तो दोस्तों इसके अंदर जो है वो आपको बैंक का जो अकाउंट है वो एक यहाँ पर लिंक करना पड़ता है, जो कि बहुत ही आसान है। तो वो चीज़ आपको कैसे करनी है इसके बारे में दोस्तों आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं Paytm जो है वो मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। तो चलिए दोस्तों सीधा चलते हैं Paytm के अंदर और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर आप बैंक अकाउंट को कैसे यहाँ पर जो है वो लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मुझसे पूछ रहा है कि कौन सा नंबर आप यहाँ पर चूज़ करना चाहते हैं, तो एक नंबर मैं चूज़ कर लेता हूँ। अब ये पूछ रहा है कि फ़ोन कॉल्स जो है वो मैनेज करने के लिए परमिशन दी जाए या ना दी जाए। तो यहाँ पर फ़िलहाल अलाउ कर देंगे, इसके लिए भी कर देंगे अलाउ। तो यहाँ पर अभी जो है वो मुझे एक एसएमएस आएगा और वो एसएमएस से नंबर जो है मेरा वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। तो ये देखिए मेरा नंबर जो है वो यहाँ पर वेरीफाई हो गया है। और ये देखिए दोस्तों अभी ये पूछ रहा है एक्टिवेट Paytm शील्ड, तो यहाँ पर आप चाहें तो इस शील्ड को भी एक्टिवेट कर सकते हैं, लेकिन जिसकी अभी कोई अगर ज़रूरत नहीं है तो I will do it later पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं I will do it later पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे, इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक, तो ये देखिए यहाँ पर आपको ये आ गया। तो पहले से मैंने एक अकाउंट यहाँ पर डाला हुआ था, तो मैं उसको जो है वो reactivate कर सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये अब reactivate हो रहा है और तब मैं आपको मेरा अकाउंट भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो है वो आप अकाउंट यहाँ पर डाल सकते हैं। तो अभी ये लोड हो रहा है, तो शायद लोड होने के लिए ये जो है वो थोड़ा सा समय ले। तो अभी देखिए दोस्तों मेरे पास जो है वो एक यहाँ पर अकाउंट जो है वो आ गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर दूसरा अकाउंट भी मैं चूज़ कर सकता हूँ। तो मैं दूसरा अकाउंट भी आपको लिंक करके दिखा देता हूँ, क्योंकि अगर आपके सेम नंबर के साथ दो अकाउंट लिंक है तो कैसे करेंगे। तो इसके ऊपर सिंपली टैप कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये अभी लोड हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए सारे पॉपुलर बैंक्स जो है वो यहाँ पर खुल चुके हैं। तो इनमें से कोई भी अगर आपका बैंक है तो आप चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए इनमें से कोई नहीं है, मेरा एसबीआई बैंक है। तो अब ये जो मेरा नंबर है इससे लिंक हुआ एसबीआई का अकाउंट ये ढूंढेगा और उसको जो है वो यहाँ पर लिंक कर देगा। तो देखिए दोस्तों नीचे मेरा एसबीआई का जो अकाउंट है वो भी अब आ गया है। तो यहाँ पर देखिए अब ये वाला जो है वो मेरा अकाउंट यहाँ पर लिंक हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है वो आप आपके बैंक अकाउंट्स को यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। और ये जो ऊपर आपको डॉट दिख रहा है, इससे होता यह है कि आपका जो प्राइमरी अकाउंट है वो सिलेक्ट होता है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए अब एसबीआई का जो अकाउंट है वो मेरा प्राइमरी अकाउंट हो गया है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप आपके जो Paytm है उसके अंदर आपके बैंक अकाउंट्स को लिंक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।